नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश के बाहुबली नेता गुड्डू पंडित के खिलाफ दो मुकदमे दर्ज हो गए। बुलंदशहर जनपद के डिबई विधानसभा क्षेत्र के बाहुबली पूर्व विधायक श्री भगवान शर्मा उर्फ गुड्डू पंडित पर लॉकडाउन और सोशल डिस्टेंसिंग का उल्लंघन करने के आरोप में दो अलग अलग थानों में उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया है। एक मुकदमा तो उनके खिलाफ अनूपशहर कोतवाली में तो दूसरी डिबई कोतवाली में एक सौ यात्रा में शामिल होकर नियमों का उल्लंघन करने के मामले में हुआ है। पूर्व विधायक गुड्डू पंडित ने इसे साजिश करार दिया है। आपको बता दें कि तीन दिन पूर्व विधायक गुड्डू पंडित डिबई कोतवाली क्षेत्र के औरंगाबाद कस्बे गांव में लॉकडाउन के बावजूद एक अर्थी को कंधा देकर भीड़ के साथ शव यात्रा में शामिल हुए। वहीं दूसरा मामला बुधवार को जब वह अनूपशहर कोतवाली में दो साधुओं की हत्या के बाद पगौना गांव गए थे। आरोप है कि बाहुबली पूर्व विधायक गुड्डू पंडित ने अपने 15 से 16 अज्ञात समर्थकों के साथ लॉकडाउन व सोशल डिस्टेंसिंग का उल्लंघन किया है। आपको बता दें कि जिसके बाद बाहुबली गुड्डू पंडित के ऊपर दो FIR दर्ज हो गए हैं। अनूपशहर के पगौना में शिव मंदिर चौराहे के पास गुड्डू पंडित मौज मस्ती के लिए टहल रहे थे, ऐसा रिपोर्ट में कहा गया है। उधर बाहुबली गुड्डू पंडित ने दावा किया है कि उन्होंने अपने समर्थकों से कहकर अपराधी को पकड़वाया है। दो साधुओं की हत्या हो जाए और वह न जाए, ऐसा हो ही नहीं सकता। हालांकि बाहुबली पूर्व विधायक गुड्डू पंडित का दावा कर रहे हैं कि उन्होंने सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ध्यान रखा था। आपको बता दें कि अब बाहुबली पूर्व विधायक गुड्डू पंडित के ऊपर दो मुकदमे दर्ज हो गए हैं। एसएसपी संतोष कुमार सिंह ने फोन पर बताया है कि बाहुबली पूर्व विधायक गुड्डू पंडित व उनके 30 से 35 समर्थकों के खिलाफ डिबई में एक और मामला लॉकडाउन उल्लंघन व सोशल डिस्टेंसिंग उल्लंघन का दर्ज किया गया है। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।